भाई और भेनों आज देश में आज़ादी के बार पहली ऐसी सरकार है जो छोटे किसानों की सूध ले रही है पहली बार दो हेक्टर से कम भूमी वाले छोटे किसानों को सरकारी लाप से सरकारी सुभिदा से जोड़ा गया है बीज से लेकर बाजार तक खेट से लेकर खलिहान तक उनकी हर तरह से मदद की जा रही है इन छोटे किसानों के बैंक खातों में पी-एम किसान सम्मान निजी के हजारों करोर रुपिये सीधे बेजे जा रहे हैं उनकी आय बढ़ाने के लिए उन्हें खेती से जुड़े अन्य विकल्पों के तरब भी प्रेरित किया जा रहा है ऐसे विकल्प जिसमें बहुत बड़ी जमीन की उतनी जरूरत नहीं पड़ती उन्हें इसका मार्ग दिखाया जा रहा है इसी सोच के साथ पशुपालन हो मदुमक्खी पालन हो या फिर मचली पालन इनके लिए राष्ट्री अस्तर नई योजनाए शुरू की गई है आज भारत दूद उत्पादनम के मामले में दुनिया में अग्रणी है ही लेकिन आपको जान करके खुशी होगी आज हम शहद हनीम मदुः आज हम शहद निर्यातक के रुपे भी विश्व में अपना स्थान बना रहे है हमारी सरकार के प्रयासों की वज़े से बीते साथ वर्षों में शहद का निर्यात बढ़कर करीब करीब दो गुना हो गया है और इससे किसानों की साथ सो करोड रुपिय से जादा की कमाई हुई है भाई और बैनों किसान की आए बढ़ाने का एक और विकल्प बायो फ्यूवल भी है हम खाड़ी का तेल से चलाते थे अब हम जाड़ी का तेल भी लेकर के आ रहे हैं बायो फ्यूवल की अनेक फैक्टरिया यूपी में बनाई जा रही है बदाईू और गोरकपुर में बायो फ्यूवल के बड़े कॉम्प्रेस बनाए जा रहे हैं यहां पांस में गोंडा में भी इथेनौल का एक बड़ा प्लांट बन रहा है इसका लाब इस शेत्र के बहुत से किसानों को होगा गन्ने से इथेनौल बनाने के अभियान में भी यूपी अग्रणी भुमिका की और बढ़ रहा है बीते साड़े चार साल में लगबद बारा हजार करोड रुपिये का इथेनौल यूपी से खरी जा गया है योगी जी की सरकार जब से आई है तब से गन्ने के भुक्तान में भी बहुत तेजी आई है एक समय दोहजार सत्रा से पहले का भी था जब गन्ना किसान सालों साल बकाया मिलने के लिए इंतजार करते थे पिछली सरकारों के दोरान जहां 20 से अधिक चीनी मिलों में ताला लग गया वहीं योगी जी की सरकार ने इतनी ही चीनी मिलों का विस्तार और आधुनी करन किया है मैं आज बलरामपूर से देज भड के किसानों को एक विशेश निमंत्रन भी देना चाहता हूं और मैं चाहूंगा सिर्फ उत्तरप्देश के नहीं देज भड के किसान मेरे इस निमंत्रन का स्विकार करे और मेरे साथ जुड़े मेरा निमंत्रन की इस बात का है इसी महिने पाथ दिन के बाद 16 तारीक को 16 डिसमबर को सरकार प्राकृतिक खेती पर नेक्ट्रल फार्मिंग पर एक बहुत बड़ा आयोजन करने जा रही है हमारे एक पद्मपृरसकार विजेता सुभाज जी करके हैं महराज सके उन्होंने जीरो बजेर खेती का एक विचार विक्सित दिया है यह वो प्राकृतिक खेती वाला विशे है इससे हमारी धरती मा भी बचती है हमारा पानी भी बचता है और फसल भी अच्छी और पहले से जादा होती है मेरा आप सभी किसान सात्यों को देश भर के किसान सात्यों को आगर हैं कि आप 16 डिसमबर को टीवी के माध्यम से या कृषी विज्ञान केंदर के माध्यम से जरूर इस कारकम में जुडिये आप भारी बात को समझेंगे मुझे पक्का विस्वास है आप उसको अपने खेत में लागू करेंगे यह आपको बहुत लाबकारी होने वाला है